महानगर पालिकाओं में तीन सदस्यीय प्रभाग पद्धति की घोषणा होने के बाद कांग्रेस, बीजेपी सहित तमाम राजनीतिक दल भले ही इससे किसी तरह का फर्क नहीं पड़ने का दावा कर रहे हो, लेकिन वर्तमान पार्षदों का पूरा भाग्य निकट भविष्य में उजागर होने वाले प्रभाग रचना और आरक्षण पर निर्भर रहेगा। इससे वर्तमान पार्षदों और कार्यकर्ताओं में हड़कंप सा मचा हुआ है।
जानकारों के अनुसार राज्य चुनाव आयोग ने वार्ड रचना की तैयारियां शुरू कर दी है। वार्ड रचना के अनुसार तीन वार्ड को जोड़कर प्रभाग की रचना होगी। चूंकि रचना वर्ष 2011 की जनसंख्या के आधार पर होनी है, अतः एक प्रभाग 42 से पैंतालीस हजार मतदाताओं का होने का अनुमान लगाया जा रहा है, जिससे निर्दलीय के रूप में चुनाव में उतरना किसी के लिए भी आसान नहीं होगा। राजनीतिक जानकारों के अनुसार महानगर पालिका में बीजेपी 15 वर्षों से सत्ता में है। प्राकृतिक नियमों के अनुसार सत्ता पक्ष के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी होना कोई नई बात नहीं है। चूंकि 15 वर्षों से शहर के विकास में उपलब्धियों के साथ जाना आसान नहीं है, अतः बीजेपी के लिए ही सबसे अधिक खतरा माना जा रहा है। इसके अलावा लंबे समय से कुछ कार्यकर्ता कभी न कभी राजनीति की मूलधारा में आने का मौका मिलेगा, इस आस में बैठे हुए हैं। भाजपा का वर्ष 2017 में अब तक मनपा में सर्वाधिक अच्छा प्रदर्शन रहा है, जिसमें 108 प्रत्याशी चुनकर आए थे, किंतु वर्तमान परिवेश में यह संभव दिखाई नहीं दे रहा है। यही कारण है कि इस चुनाव में भाजपा के लिए सर्वाधिक खतरा होगा। उल्लेखनीय है कि अंतर्गत गुटबाजी के चलते वर्ष 2017 में हुए मनपा के आम चुनाव में कांग्रेस को बड़ा खामियाजा भुगतना पड़ा था। तमाम विपरीत परिस्थितियों के बावजूद स्वयं के बल पर कई प्रत्याशियों का प्रदर्शन अच्छा तो रहा, लेकिन पार्टी में एकजुटता नहीं होने से इसका सीधा असर जीत पर पड़ा। वर्तमान में कांग्रेस के जो पार्षद है, व्यक्तिगत रूप से उनके प्रभाग में पार्षदों का प्रबल जनाधार है। ऐसे में उनके खिलाफ दूसरे दल की दाल गलना टेढ़ी खीर होगा।